दोस्तों अगर आप अपने लिए एक microwave oven लेने के लिए प्लान कर रहा है और आपने Samsung को अपने लिए shortlist किया है तो फिर ये वीडियो आपके लिए बहुत ही खास रहने वाला है दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदरम आपको Samsung microwave oven के बारे में पूरी information देंगे कि आप कैसे अपने मन पसंदिता खाना पिज़ा बना सकते हैं या केक बना सकते हैं या खाने के चीज़ों को आप कैसे गर्म कर सकते हैं ये सारी information आपको इस वीडियो के माद्देम से मिलेगी क्योंकि दोस्तों ये Samsung microwave oven डेमो वीडियो है जहां पर इस microwave oven में आपको खाना कैसे बनाना है साथ में आपको क्या-क्या साउधनिया रखना ही इस सारी information देखने को मिलेगी लेकिनों से पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों चैनल को तुरहां सब्सक्राइब कर लेजिए साथ में पाल आइकन को प्रिस करना मत भूलेगा क्योंकि आपको हमारे चैनल पर दोस्तों इसी तरीके के वैल्यूबल वीडियो बिलते रहेंगे जो की आपका नॉलेच बढ़ाते रहेंगे लेगे सबस्तों आप्शन तो क्या करना है यह जो रिंग है यह आप ऐसी भी ऐसी भी कहीं से भी रह सकते हैं इसके बाद यहां पे फ्लावर बने हो रहें इसको गेप में रखना है इस फ्लावर के यह से रहेंगे कि आपर और on करिया है सबसे फर्स और रहा है माइक रवे यह वाला माइक लग जो बी छीश पकाने की रहती है फिर गड़ं करने की रहती है वोatted चीजापकि माय करने मो ओती आप माहें क्रेट करेंगे जैसे आप मायक्र्त करते हैं तो यहांपे नेलте वाड रिखाaf है देना को हैक्त आता है अगर करने के बाद है यहां से अब डाउंस आपको टाइमिंग है यहां से बढ़ेगा और है कि अगर रगवी प्रेस कराई तो रूइशया हूं एक प्धिन को स्थीर आपका मä, 2। इस दो पीजा वगरा या बाटी वगरा सेखने हैं आपने वह हर चीज आपकी ग्रिल ऑक्षिन पहोगी आपको यह हाई रेक रखना रहेगी इसको रख दिया इसके ग्रिल प्रेस किया देन स्लेक किया आपको टाइमिंग दिया अपने और स्टार्ट कर दिया तो जो भी चीज सब्सक्राइब ही आपके बाद में बहुत कर सकते हैं लोत कcoon टाइमिंट करें सकते हैं ओब्धिर बता रहा है अगर आपको कम करना है कम धीमिया तो पकाना है तो आप उसका temperature कम ज़्यादा कर सकते हो जैसे आप मैंने किया microwave यहां से 450 कर दिया select किया तो 450 को set हो गया दिन आपको timing देना start कर देना और हर बेक्री आटम रहता है कन्वेक्शन में कन्वेक्शन में क्या होता है इसमें 180 डिग्री होता है कम ज़दा करना हो तो यहां से आप कम ज़दा कर सकते हैं 200 तक रहता है जितना आप सेट कर सकते हैं इसमें पकाना प्लस उपर से ब्राउन करना है यह दोनों चीज़े हो जाएगी माइक्रो प्लस ग्रील पर जाएंगे इस चीज को बनाने में कामा करने के लिए तो गरम भी कर देगा प्लस उसको उपर से क्रिश्पी रखेगा मोशन देगा उसुमें उसके लिए देख्या सब्सक्राइब कॉंपी पे जाना है आपको देन यहां से लेक करना दो दो बार क्योंकि दो चीजे माइक्रोब भी ए ग्रिल भी है इसलिए दो बार स्लेक करना है देन आपको टाइमिंग देना रहेगा टाइमिंग दिया है और स्टार्ट करें तो उसमें एक और ऑप्शन है क्वंभी टू पर जाएंगे पहले क्वंभी प्रेस किया आपने अब य मिक्स करके रख देना आप बहुरोसे बॉल में तो पका भी देगा प्लस उसे क्रिस्पी भी कर देगा तो इसमें आपको टीमबास लेक करना है बड़ फिर टाइमिंग देना रहेगा आपको और स्टार्ट करना इस टॉप किया सेकेंड टाइम उपर प्रेस करेंगे चैंसल आपको normal time पे बिलाना हो, तो आप power defrost कर सकते हैं, power defrost आप प्रेस करेंगे, यहाँ पर पास option दे रखें, जिसे अपका दे रखा, meat, poultry, fish, bread cake का fruit, अब fruit ज्यादा थंदा है, फ्रीज में रखा हुआ, उसको आपको normal time पे रखा हुआ उसको आपको normal time पे रखा हुआ, जिसे यहाँ पर नंबर दे रखें, फ्रूट है, 5 नंबर पे तो इन्हें fruit set किया, select जैसे ही करूँ है तो quantity बताएगा, कितने quantity है fruit की, अगर apple होगा, उसका 100 gram apple रहता है, रख दिया आपने और start कर दिया, अब वह वेट के according timing automatically ले लेगा, जैसे ही मैंने start किया, यह दो मिट 30 second ले लिया, अब दो मिट 30 second में वह room time पे ला देगा, तो आप directly उसको आ सकते है, उसके बार दे रखा है यहाँ पे slim fry, slim fry option भी दे रखें, इसमें 4 option दे रखें आपको, 1, 2, 3, 4, अब 10- word, वह यहां लिखी हुई है, और two option में भी 6- word, वह भी लिखी हुई है, तीन option में तीन दे रखें, और four option में भी 3 तीन दे रखें, वह लिखा गी है, अब अब आपन select करेंगे इसको, जैसे सिलेक्ट किया तो यहां पर ऑप्शन दे रखें यहां पर लिखा हुगा है मसला फ्रेंच राइस किते नंबर पर फॉर उप्शन पर तो वन का फोर लाना आपको वन टू थ्री फॉर पोर ऑप्शन पर जाएंगे ठीक है रग दिया अपने फ्रेंच फ्राइस या प्ले यहां पर लिखा फ्रोजन ओवन चिप्स वन नंबर पर रखाएंगे आप जाएंगे जैसे सिलेक्ट करूंगा तू का वन ऑप्शन आगे इसमें स्टाट बटन नहीं बताएगा इसमें आपको सिलेक्ट करना है तो ग्राम पुछेगा आपको तीनसो तीनसो ग्राम या चार दे रखा है तो आपको रूटी रखना काए में आपको हेरिक लेना है हाई रेक में बेल के आपको रख दिना है रोटी और रख दिया प्लेट के ऊपर प्लेट हमेशा पर्मानिट रखी ग्लास की याटाना नहीं अपने रोटी रख दिया इसके ऊपर जिससे स्थाट करूंगा में तो प्री हीट ऑप्षिन पर जाएगा ये जब भी वह बीप करे कर दे रखा एक पर जो भी डालते हैं और अब जो भी डालते हैं और रख दिया ठीक लेट के ऊपर जैसे शलेक करेंगे आप वन का वन ऑप्शन आ जाएगा इस्टार्ट करेंगे 35 मिट ले गए 35 मिल में क्या करेगा वह उसको गाड़ा कर देगा पर आपको एक घंटा इसी मे पर घंटा फ्री अप जैकर ही बनीक्ट डिखेस में डोप कि पीजा दो बना सकते केक बना सकते बेइड मेसे अब बेल के आपको रख देना इस पर या फिर आप इसके ऊपर रख में नब यह गोदिया प्लेट के ओपर अपनी दो पिये जाने के लिए सइकेंड पर आपको सेलेक्क करें गे तो तीन आप्शन के रखें पीजा रोकेक दो आप अधिक इंडियन रेशीपी आपको मैडवल बुक से देखे करना रही है। एक अप्षिन में आपको दद्दस रेखी रेखी यह जिसे इंडियन रेखा है यहां पर लिखा होगा, इसमें अब इसमें हर तरह के के आपके तरह के आपके शूप अनस्नेक्स, 1 पे 6, चीक है, स्लेक्ट जेसी करूगा में, 1 1 आ जाएगा, 1 2, 1 6, आब 1 6 आपको बस रख देना है, पुरा चीजे मिक्स करें, तड़का आपको गेस पर लगाना, तड़का इस महीं लग, और बन करके स्टार कर दिया, स्टार जेसी करेंगे तो 6 मेट में आपका पोहा बना गले हुए होना चाहिए, तो यही ऑप्शन दे रखे हैं सर, सूप स्नेक्स हुआ, वेजिटेबल और राइस हुई, सूइट से न तंदूरी हुआ, ठीक है, यह सब दे रखे हैं, आपके केक दे रखा है, हर एक ऑप्शन में दद्दस रेसी भी दे रखे है, वह आपको मैं अब इसको स्टॉप करना है, तो आप स्टॉप टंटेबल अन उफ दे रखा है, जैसे इसे प्रेस करेंगे तो यह सिंबॉल हो जाएगा, आफ का, तो आपके प्लेट भूमना बन हो जाईगे, वापिस प्रेस करेंगे, अन हो जाईगा, इसका फरक क्या परता है, यह सर, ज रख सकते हैं, अगर को छीजे हैं, आपकी तो रख सकते हैं, जैसे आपको पीजा बनाना है, या और केक भी बनाना है, पीजा ओपर रख दिया आपने, केक नीचे रख दिया, लेकिन क्या कि वो गिरेगा तो आपको अलग-अलगी रखना रहते हैं, जैसे दोनों तरफ तो जल्दी हो जाएगा फिर उसको निकाल के ओपर रख दिया तो हो जाएगा कर्मेशन में जो रहती है वह सामने से इटिंग आती है और ग्रील में ओपर जाती है यह चाइड लॉग दे रखा है जिसे कोई बच्चा आके छिड़ता तो उसको आप चाइड लॉग कर सकते हैं अब छोटी मुझी जी ये गरम करना अपको तो अपने से एक कटोरी डाली करना ही रख दी अपने 30 से गडिया उस टाटी से कंड में गरम हो जाती है इस टॉप करेंगे से कटांड करेंगे तो कैंसल होगा और थर्ट तैम एक ओर बार करेंगे तो और आफ भी कर सकते महां से अब यहां से भी आउफ कर सकें बाकी कुछ चीज है आपके पर जो कर सकें पापड़ हो यह फिर चाहे निदल रखेंगे ना तो बीच में से होता नहीं है तो इसको आला आला करके आइट साइड टक होगे ना तो हो जाएगा अब कोई सी कटोरी में हो वह तो गरब हो जाएग आज देदें ये एक दो तीन भी कर सकते हैं अब विखा दिछेत चोटा सा कट दीजें पंश्चे निकरने के लिए अब अब आपने इसको सुर्फ दो मिट्ट के और भी मिट्ट देंगे चीज है यहां से माइक्र वेव करना कोई सीच पाने कि लिए आपको माईक्रवेदी करें माइक्रोव करोंगे स्लेक करोंगे यहां से आपको टाइब लेगे जाए जादा हो गया है नहीं मिट दिया एक अलू के लिए अगर लगता है तो फिर आपना आदा एक मिल बढ़ा सकते हैं बाखी नहीं में सब सो हो ले यह ने मैं बचा दों आपको यह मेटल जो भी यह शिरफ आप दो अप्छन में रशकते हो एक सब्सक्राइब अर ग्री जो रहे के अपका ग्रेल में यूज होगा और जो लो रहे के वह करनेशन लूगा यह आपको यहाँ रखना है आप हर option में रह सकते हो ठीक है और बोरो से लिए एक बाउल आता है वो हर option में रह सकते हो ठीक है यह आपको microwave में यूज नहीं होगा ना पूरिसे आर्टो फंक्शन में यूज होगा बस यह रोटीनन वाले पर यूज हो जाएगा आपका हाई रेक ठीक है बाकि आपको convention green और बस इसी में रखना आपको यह मेटन बाकि और किसी में रखना नौनिस्टिक पेट आप हर option में रह सकते हो ठीक है हर चीज पकाने की जोगी वह आपको microwave में करना है अगर baking और ब्राउनिंग है तो convention और grill यूज करें यह तीन चीज आपकी में रहती है microwave पकाना grill जोगा और उपर से browning करना हो और baking commission आख में एक यह अधे बायो बुरो शिर बायो ले ला इसमें आप 2-3 निमिम्पोड में लेना है घीक है और रख देना है पानी में जतनी पर पानी में पानी हल्का सब्सक्राइल ले जीगा आधा कप ता प्समें मिन्युचोड लनां रख देना अपो यूद और ओफ Runner तो दोस्तों यह रही complete details Samsung microwave oven के बारे में मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के अमाद्यम से आपने इस microwave oven को ठीक से चलाना जरूर सीखा होगा और आपको ये वीडियो भी बहुत अच्छा लगा होगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा और अगर अपने लिए एक नया microwave oven लेने के लिए प्लान करता हैं तो फिर इस प्रोड़क के लिंक में आपको डिस्क्रिप ज़्यादा लिए ड्यादा तो रखक नचक के लिए zitten